असलाम दीकुम दोस्तों तो आज किसी उड़े में हम बात करने वाले हैं आइफोन 7 प्लस के कम्प्रीट रिव्यू के बारे में और हम यह जाने वाले हैं कि क्या हमें आइफोन 7 प्लस 2023 में परचेस करना चाहिए यहां पर नहीं तो गई सबसे पहले मैं आपको बताता चलों वीडियो स्टार्ट करने से पहले कि मैं आपका टाइम बिल्कुल भी वेस नहीं करूंगा इसकी जो में में चीज़े हैं मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा ताकि आप 2023 में अगर आइफोन 7 प्लस परचेस करने वाले हैं तो आपको कोई भी किसी किसम की मिस्गाइडन्स ना हो तो चले हम अपनी वीडियो की तरफ आते हैं गाइज अगर आप पाकिस्तान में यह जो फॉन है यह वान टो एट जीबी वेडियेंट वाला परचेस करने जा रहे हैं नौन पीटीए तो वो आपको 25 तू 30 के में जो है वो मिल जाएगा और अगर आप PTA प्रूब्ड फॉन जो है वो पाकिस्तान से परचेस करने वाले हैं तो आपको वो 1-8 जीबी वेडियेंट वाला अच्छी कंडिशन वाला जो है वो 42-45 के में मिल जाएगा क्योंके PTA वाला इशू जो है वो गाई सिर्फ पाकिस्तान में बागी दुनिया की किसी भी गौने में वो आपको गौर्णमेंट को फजूल सा टेक्स पे नहीं करना पड़ता तो गैस सबसे पहले हम बाट करतें इसके लुक्स के बारे में जो इसके लुक्स हैं वो बहुत ही जादा अभी भी 2023 में भी जो है वो इसके लुक्स आपको दुसरे फ़ॉंस की निसमत बहुत ही जधा प्रीमियम और स्लीक लुक देती हैं जो कि अगर आपने हाथ में होल्ड किया हुआ है अगर आप Max Size या फिर फिर प्लस साइस यूजर है ऐपोन के तो आपको बहुत ही जदा Easy to Carry लगता है और बहुत ही मज़े का साइज लगता है इसका मैंने पहले ही बोला है अगर आप max यहां फिर plus size user है तो guys अगर हम बात करें इसके display के बारे में तो इसका जो display है वो 5.5 inches retina HD with 1080p resolution के साथ Apple ने आपको introduce करवाया था जिसका size बहुत ही मज़ेक है 5.5 inches इसका display है जिसके उपर आप gaming बहुत ही मज़े से कर सकते हैं अगर तो आप gamer है वैसे 2023 में इसके उपर PUBG चल जाती है लेकिन वो उस लिहाद से नहीं चलती जिस तरह से आपके दूसरे अच्छे प्रसेशस वाले phone के अंदर चलती है तो guys बागी दूसरे लहाद से अगर आप Android से iPhone पे switch कर रहे हैं यहाँ पे आप auto adaptive यहाँ फिर settings में से जाके इसकी डिस्प्ले की sharpness को set कर सकते हैं ताके यह आपकी आँखों पे effect ना करें तो guys अगर हम बात करें इसके RAM ROM और chip के बारे में तो यह आपको A10 की fion chip के साथ आपको दिया गया था जो कि इसके अपने वक्त में जब यह आया था बहुत ही जदा performance वाली थी बहुत ही जदा अची ती जिस पर gaming बहुत ही मज़े से की जा सकती थी और ROM जो है वह इसकी तीन वेरेंट्स आया थे 32GB, 128GB और 256GB क्योंकि 64 इसमें नहीं आया था वह 8 Plus के अंदर आया था गाइस अगर हम बात करें अब इसके camera के बारे में तो इसका camera अभी भी बहुत ही जदा अच्छी quality की आपको जो है वह picture लेने में मदद करता है जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अगर आप इसके ओपर video record करें तो आप इसको अपनी video को 4K Ultra HD Mode पर record कर सकते हैं जैसे कि मैं आपको भी करके दिखाता हूं आप लोग देख सकते हैं कि इसका video का result है वह अभी भी बहुत जदा मज़े की look देता है बहुत ही अच्छी quality देता है video record करने में बहुत से लोग जो है वो इसकी display resolution से बहुत जदा मुतासिर होते हैं iPhone की क्योंकि यह बहुत ही जदा sharp colors आपको देता है जो कि आपको देखने में बहुत ही जदा मज़े के लगते हैं और guys अगर हम बात करें इसके speakers के बारे में तो यहां पर bottom में आपको एक speaker मिलता और एक earpiece में जो के stereo speakers के साथ iPhone 7 Plus आया था जो था कुछ लोगों को लगता था कि iPhone 7 Plus जब आया था इसमें दो speakers हैं like dual speakers एक यह है औ जो नहीं यह जो था वो इसका माइक था और यहां पर speaker था और एक speaker जो है इसका earpiece में दिया गया था और अगर हम gaming की बात करें तो मेरा जो honest review है guys इसके बारे में यह बिल्कुल भी आप जो है इस वक्त के लहाँ से gaming phone नहीं रहा ऐसा नहीं है कि games इसके उपर चलती नहीं है game सलती हैं लेकिन उस लहाँ से आप gaming नहीं कर सकते जिस लहाँ से जो है वो आप अपने किसी अच्छे processor वाले phone के उपर gaming कर सकते हैं क्योंकि मैं आपको misguide बिल्कुल भी नहीं करना चाहता अगर आप जो है वो android to iphone switch कर रहे हैं तो यह सबसे best option है क्योंकि यह iphone का पहला phone थ जा था लाइक अगर आपके iPhone 7 Plus की battery health बहुत अच्छी है तो आप जो है वो इसकी बैटरी को 15 horse with wifi connected जो है वो यूज कर सकते हैं अगर आप 4G यूज करते हैं तो उसको आप 7 to 8 horse वो अपने phone के अदर जो है वो अपनी बैटरी का backup राक सकते हैं ठीक है और अगर आप android to iphone switch कर हैं तो यह dual camera की facility के साथ जो है वो आपको दिया गया है performance आज भी बहुत ज़्यदा अच्छी है और मुझे honestly मैं बताऊ तो मुझे कि फोन बहुत ज़्यदा पसंद आया था जब यह आया था और अब भी पसंद है मुझे और गाई इसके अंदर जो है वो 2022 के बाद जो है वो इसकी सारी apps work कर रही है तो इसके बारे में आपको घुपराने की बिल्कुल भी जरू है और यह था काईज इसके बारे में complete review अगर आपको मेरे वडियो अच्छी लगिया तो प्लीज मेरे चानल को subscribe करना मत बूलिए और मेरे वीडियो का like करना भी मत बूलिए थैंक्यू सो मत बूलिए और में करना में वीडियो कर दो कि यह तारे में बूलिए और में में सोब्ते हैंए।